हेलो फ्रेंज वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल लाइफ हेल्थ और एक बार फिस्जे में आपके साथ जूड़ चुकी हूँ स्वराणचली और फ्रेंज आज हम आपको बताने वाले हैं कि प्रेग्नेंसी टेस्ट कब करना चाहिए प्रेग्नेंसी टेस्ट करना चाहिए प्रेग्नेंसी टेस्ट का सही समय क्या है किस समय आपको ये टेस्ट करना चाहिए जिससे आपको रिजर्ट सही मिलता है तो आये friends जानते हैं फ्रेंस मा बनना हर अऔरत का सपना होता है और अपनी pregnancy को लेकर काफी उतसुख भी होती है इसलिए दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि period miss होने के एकने दिन बाद आपको pregnancy test करना चीज़े जिससे आपको positive result मिले फ्रेंज जब भी आपका period miss हो उसके एक हपते बाद आपको pregnancy test कर सकती है और एक बाद का आपको खास खयाल रखना है जो आप urine ले वो सुबह के time की ही हो सुबह सुबह जब आप उठती हैं उस समय जो आप urine पास करती हैं उस urine से आप test करेंगी तो उससे आपको positive result और सही result प्राप्त होता है और यदि आप एक हपते में test कर रही हैं और आपको negative result मिल रहा है तो इसके बाद आप 10-12 दिनों में भी इससे दुबारा test कर सकती हैं इसके बाद भी यदि आपको negative result मिलता है तो आप 15 दिन में भी test कर सकती है 15 दिन में आपको सही result जरूर मिल जाएगा तो friends आप इस बात का ख्याल रखें period में सोने के एक हपते बाद test करें और सुबा के टाइम भी करें तो friends I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर पसंद रहा है तो टीशीटी को लाइक करें शेयर करें और साथी चैनल को सबस्क्राइब करें ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो सबसे पहले आप देख सकें बाई गाईज